Everyone, myself Manisha, welcome to MLT education point. आज हम बात करेंगे Blood collection method के बारे में। जनरली हम Blood collection करते ही हैं लेबोरेटरी में भी, ठीक है। तो जब हम Blood collection करते हैं उस वक्त हम हमें कौन-कौन से मेथड हम यूज़ करते हैं और हमें क्या-क्या सेफ्टी रखनी चाहिए उसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट वन है blood is most common specimen used for most analytical purpose. Blood क्या है, एक कॉमन स्पेसिमेन है जो कि हम बहुत सारे एनालिटिकल पर्पस होते हैं जिसको हम डिटर्मिनेट करने के लिए, बहुत सारे डिसीज़ को डिटर्मिनेट करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, ब्लड का यूज़ करके उस डिसीज़ को, उस बीमारी को हम देख सकते हैं कि इसको कौन सी बीमारी है, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, तो blood must be collected with care and safety. जब हम Blood collection करते हैं तो हमें बहुत ही केयर और सेफ्टी से Blood collection करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता है कि उस पेशेंट को कौन सी बीमारी है। कुछ ऐसी बीमारी जो होती है जो कि ब्लड टू ब्लड ट्रांसमिटेड हो सकती है, जैसे कि एच आई वी हो गया, ठीक है। तो ऐसी कुछ ऐसी बड़ी बड़ी घातक बीमारियां होती है जो कि ट्रांसमिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, इसलिए हमें बहुत केयर और सेफ्टी के साथ कलेक्शन करना चाहिए। और उस जो ब्लड को हमने कलेक्ट किया है उसको भी हमें कंटामिनेशन से अवॉइड करना है, ठीक है। नेक्स्ट है the purpose, the proper collection of blood specimen is vital part of laboratory diagnostics process, ठीक है। एक प्रॉपर कलेक्शन होना ब्लड स्पेसिमेन का, ये लेबोरेटरी का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे कि हमने एंटीकोगुलेंट में ब्लड लिया, ठीक है, एंटीकोगुलेंट ट्यूब जो होती है हमारे पास, जैसे इसमें हमने ब्लड लिया, तो ब्लड लेने के बाद हमने अगर ऐसे ही रख दिया इसको बिना मिक्स किए, तो वो क्या हो जाएगा, क्लोट हो जाता है, ठीक है। कई बार ऐसा हुआ है, ठीक है। तो इसको क्या है, ब्लड जैसे ले रहे हैं तो इसको अच्छे से मिक्स करके फिर लेना है। तो ये भी एक लेबोरेटरी का एक हिस्सा ही है, क्योंकि अगर आप जैसे कि आपने ब्लड ले लिया, इसको अच्छे से मिक्स नहीं किया, ब्लड क्लोट हो गया, फिर आप उस पेशेंट की रिपोर्ट कैसे दोगे, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है एक प्रॉपर कलेक्शन ब्लड स्पेसिमेन का। अब इसके क्या क्या मेथड होती है, तो इसकी थ्री जनरल प्रोसीजर होती है फॉर फर्स्ट वन है कैपिलरी Blood collection, सेकंड है वीनस Blood collection और थर्ड है आर्टेरियल Blood collection. First one हम बात करेंगे किसकी, कैपिलरी Blood collection की, ठीक है। Capillary blood collection also known as peripheral blood and micro blood sample. Peripheral blood क्यों? क्योंकि जब हम स्मीयर बनाते हैं, पेरिफेरल ब्लड स्मीयर, तो हम वो कैपिलरी Blood collection के द्वारा ही बनाते हैं, ठीक है। और ये बहुत अच्छे मेथड है स्मीयर बनाने के लिए। और माइक्रो ब्लड सैंपल क्योंकि हमें इसमें बहुत कम क्वांटिटी में सैंपल ऑब्टेन होता है, ठीक है। Capillary blood is obtained by skin pricking, it provide small quantity of blood specimen. Capillary blood हम कैसे ऑब्टेन करते हैं, स्किन प्रिकिंग करके, यानी कि यहाँ पे ये जो हमारी स्किन है इसको हम प्रिक करके फिर हमें कैपिलरी Blood collection ये मेथड यूज करते हैं। It provide small quantity of blood specimen, तो इसके द्वारा हमें क्या होता है, बहुत स्मॉल क्वांटिटी में ब्लड स्पेसिमेन रिक्वायर्ड होता है। जैसे हमें बड़े बड़े टेस्ट लगाने हो तो हम वो इस मेथड के द्वारा नहीं लगाते हैं, फिर उसके लिए हमें हम वीनस मेथड यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसमें देखते हैं हम मटेरियल और, और मेथड देखते हैं, इसकी मटेरियल क्या क्या रिक्वायर्ड होते हैं। तो फर्स्ट वन हमें डिस्पोजेबल ग्लव्स यूज़ करना है। ग्लव्स सबसे पहले यूज़ करना है क्योंकि हमारी सेफ्टी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप ग्लव्स पहन के ही चाहे पेशेंट को छू रहे हो, कोई सा भी इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हो, तो ग्लव्स को पहन के ही आपको यूज़ करना है, हाथ लगाना है, ठीक है। उसके बाद अल्कोहल स्वैब या स्प्रिट स्वैब की ज़रूरत हमें होगी, स्टेराइल ब्लड लेंसेट की ज़रूरत होगी जिससे हम प्रिक करेंगे, कॉटन वूल की ज़रूरत होगी और हमें कैपिलरी ट्यूब्स की ज़रूरत होगी। अब हम बात करते हैं नो मेथड के बारे में। नेक्स्ट है यूज्ड फॉर, तो जैसे कि ब्लड स्मीयर या फिर पीसीवी के लिए, हिमेटोक्राइट वैल्यू के लिए हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस मेथड के द्वारा ये भी कर सकते हैं। उसके बाद साइट ऑफ पंक्चर कहाँ पे हमें प्रिक करना है, तो अगर एडल्ट और चिल्ड्रन की बात करें तो टिप ऑफ रिंग और मिडिल फिंगर या फिर ईयर लॉब पे अपन यहाँ पे इसको प्रिक कर सकते हैं, या फिर रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इन्फेंट की बात करें तो plantar surface of big toe, यानी कि आप जो अंगूठा है बच्चे का इन्फेंट का, तो वहाँ पर आप प्रिक कर सकते हो, या फिर हील पे भी आप प्रिक कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा प्रोसीजर। प्रोसीजर में सबसे पहले हम क्या करना है, explain to the patient about this procedure के बारे में पेशेंट को बता दो कि कुछ नहीं, बस एक नॉर्मली फिंगर प्रिक होगा। उसके बाद वेयर डिस्पोजेबल ग्लव्स आपको पहनने हैं अपने खुद की सेफ्टी के लिए। पोजीशन द पेशेंट, पेशेंट को पोजीशन देनी है, जो भी टेबल कुर्सी है उस पर बिठा देना है और वो थोड़ा रिलैक्स हो जाए। The best location for finger prick are ring और मिडिल फिंगर, ठीक है। बेस्ट लोकेशन जो मैंने आपको बताई दी है वो रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर है। और हमें वो साइट यूज़ नहीं करनी है या फिर वो फिंगर यूज़ नहीं करनी है जहाँ पे स्वेलोन हो या कोल्ड हो या फिर रैशेस हो रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट यही है, avoid puncturing of finger if cold, swollen, scarred या रैशेस हो, ठीक है। उस जगह हमें प्रिक नहीं करना है। Clean the finger site with alcohol swab, allow the alcohol to air dry completely before prick. यानी कि हमें सबसे पहले क्या करना है, फिर क्लीन करना है उस फिंगर साइट को जहाँ पे हम प्रिक कर रहे हैं, रिंग फिंगर हो, मिडिल फिंगर हो, ठीक है। तो उसको हमें क्लीन कर लेना है विथ अल्कोहल स्वैब के साथ। ये अल्कोहल स्वैब है हमारा, इसके इससे भी आप कर सकते हो क्लीन, या फिर कॉटन से भी कर सकते हो जो कि सेवेंटी परसेंट अल्कोहल उसमें हो स्वैब। उसके बाद allow the alcohol to air dry completely before prick. The alcohol to air dry, यानी कि जब हम उसको प्रिक कर देते हैं, सॉरी क्लीन कर देते हैं, तो क्लीन करने के बाद में हमें उससे अच्छे से एयर ड्राई होने देना है, सूखने देना है हमें। जब वो गीला रहता है तब उसको प्रिक नहीं करना है। और कम्प्लीटली बिफोर प्रिक, ठीक है, एयर ड्राई हो जाना चाहिए completely before prick. Use sterile lancet and make a puncture two to three M M deep, ठीक है। हमें क्या करना है, स्टेराइल लेंसेट यूज़ करते हैं हम, ये इस प्रकार का लेंसेट यूज़ करते हैं। तो इस लेंसेट से हमें प्रिक करना है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये इस तरीके से आपको खोलेंगे तो ये अंदर से आपको एक सी नोक दिखाई देगी, ठीक है। तो ये इसको जब हम इसको प्रिक कर लेते हैं, तो प्रिक करने के बाद अभी मैंने जिस तरीके से लगाया है आपको इस तरीके से इसको नहीं यूज़ करना है, ठीक है। इस तरीके से लगाओगे अभी तो ये कंटामिनेटेड नहीं है, जब आप इसको प्रिक कर दोगे तो उसके बाद अगर आप इस तरीके से इसको वापस लगाते हो तो हो सकता है कि आपको निडल स्टिक इंजरी हो सकती है और उसकी वजह से जो पेशेंट को जो बीमारी है वो भी आपको हो सकती है। तो इसको हमें जब हम प्रिक कर लेते हैं तो इसको हमें शार्प कंटेनर में डाल देना है, ठीक है। उसके बाद क्या है अगला था हमारा, with dry and clean cotton wool wipe off the first drop of blood, ठीक है। हमने प्रिक कर दिया है two to three M M drip. Prick करने के बाद में हमें क्या करना है, जो फर्स्ट हमारे ड्रॉप है उसको हमें वाइप ऑफ कर देना है, किससे, कॉटन वूल की हेल्प से वाइप ऑफ कर देना है, किससे, कॉटन वूल की हेल्प से, जो हमारी फर्स्ट ड्रॉप है, क्योंकि उसमें टिश्यू जूसेस होते हैं।
Stop the blood flow by applying slight pressure with a gauze pad और कॉटन एट द साइड, ठीक है। उसके बाद में हमें क्या करना है, जो फर्स्ट ड्रॉप हमने वाइप कर दी, उसके बाद जो सेकंड ड्रॉप से हमारे आते हैं, तो आपकी जो कैपिलरी ट्यूब है, आप उस कैपिलरी ट्यूब है उससे आप फिल कर सकते हो। अगर आपको स्मेयर बनाना है तो आप स्मेयर बना सकते हो। बनाने के बाद में हमें स्टॉप करना है ब्लड को, applying slight pressure with gauze pad, ठीक है। गॉज पैड के हेल्प से हम यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर डालेंगे और उसको स्टॉप कर देंगे, और या फिर कॉटन से भी कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया कैपिलरी Blood collection. अब हम देखेंगे नेक्स्ट है हमारा वीनस Blood collection. नेक्स्ट है वीनस Blood collection. जनरली जो है हम लेबोरेटरी में वीनस Blood collection ही करते हैं, क्योंकि हमें इसमें इससे क्या इसके द्वारा हमें ज़्यादा क्वांटिटी में ब्लड जो है वो ऑब्टेन होता है। Venipuncture is the process of obtaining blood sample from vein for laboratory testing. Testing के लिए ही करते हैं। तो venipuncture is the process of obtaining blood sample from, ये क्या है, ब्लड ऑब्टेन करने की प्रोसेस है फ्रॉम वेन से, वेन से हम इसमें ब्लड कलेक्ट करते हैं for laboratory testing. The best site for venous collection are the antecubital fossa, <coughs> sorry, यानी कि उसकी बेस्ट साइट कौन सी होती है वीनस कलेक्शन की, तो उसे हम क्या कहते हैं, एंटीक्यूबाइटल फोसा। यहाँ से हम, यहाँ पे तीन वैन होती है, basilic vein, median cubital vein और केफेलिक वेन, ठीक है। तो इन तीनों वैन में से आपको जो अच्छी फील हो रही है उसमें से आप सैंपल कलेक्ट कर सकते हो। रिक्वायरमेंट क्या क्या होगी हमें, तो स्टेराइल सिरिंज और नीडल की जरूरत होगी, टेस्ट ट्यूब की जरूरत होगी जिसमें हम सैंपल लेंगे, टॉर्निकेट की जरूरत होगी, ठीक है, <clears throat> ग्लव्स की जरूरत होगी, शार्प कंटेनर चाहिए हमें नीडल के लिए, नीडल को डिस्कार्ड करने के लिए, गॉस्पेट चाहिए होंगे, कॉटन चाहिए होगा, एडेसिव बैंडेज चाहिए हमको, और अगर हम वैक्यूटेनर मेथड यूज़ करते हैं तो हमें टू वे नीडल्स या फिर एडेप्टर और टेस्ट ट्यूब, ठीक है, टू वे नीडल्स भी चाहिए, एडेप्टर भी चाहिए और टेस्ट ट्यूब भी चाहिए। बाकी सब ये जो सारी चीज़ें हैं ये भी हमें चाहिए, केवल सिरिंज और नीडल को छोड़ के। नेक्स्ट है हमारा प्रोसीजर। तो फर्स्ट वन हमें क्या करना है, wear disposable gloves and mask, यानी कि सबसे पहली प्रायोरिटी जो है हमें किसको देनी है, हमारी सेफ्टी को देनी है, तो ग्लव्स और मास्क जरूर पहने। नेक्स्ट है हमारा लेबलिंग द सैंपल. लेबलिंग जो है आप कलेक्शन से पहले भी कर सकते हो और बाद में भी कर सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे, with patient name and surname, यानी कि नेम और सरनेम दोनों ही लिखने हैं, डेट और टाइम भी लिख सकते हो <clears throat> जैसा आपको ठीक लगे, बट नेम और सरनेम तो लिखना ही है। पेशेंट को पोजीशन देनी है, जो भी आपकी कुर्सी है आप लेटा सकते हो, बैठा सकते हो। उसके बाद में select the vein side after apply tourniquet three to four inches about the venipuncture site. हमें क्या करना है, जो हमारा एंटीक्यूबाइटल फोसा है यहाँ से हमको तीन से चार इंच अबाउ टॉर्निकेट बेल्ट जो होता है उसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद about the venipuncture site apply करने के बाद the three main vein in the forearm are the cephalic, median cubital और बेसिलिक वेन. <clears throat> जो तीन मेन when, वेन होती है जनरली मैंने अभी आपको बताई थी, केफेलिक और मीडियन क्यूबाइटल और बेसिलिक वेन, ठीक है, यहाँ पे दिखाई देती है, तो आप उसको अच्छे से फील कर लो टॉर्निकेट अप्लाई करने के बाद में। जनरली फील हो ही जाती है, और अगर नहीं होती है तो आप डोर्सल सरफेस से भी <clears throat> ले सकते हो, ठीक है, कलेक्शन कर सकते हो। Clean the venipuncture site with the help of gauze pad और cotton and allow to dry. आपने वेन सेलेक्ट कर ली है, सिलेक्ट करने के बाद हम उसे क्लीन करेंगे। Clean the venipuncture site with the help of gauze pad, यानी कि गॉस पैड की हेल्प से या फिर कॉटन से या फिर स्प्रिट सॉप से, जो किस टाइप का होता है, ठीक है, इस स्प्रिट सॉप से भी आप क्लीन कर सकते हो। तो क्लीन करने के बाद में आपको उसको अच्छे से सूखने देना है और <clears throat> जब आप क्लीन कर देते हो उस साइड को तो आपको टच नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि वो कंटामिनेशन हो सकता है। तो आपकी वेन सिलेक्ट हो गई है, ड्राई भी हो गया है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, insert the needle properly into the vein and angle of the needle thirty to forty degree, ठीक है, यानी कि वो नीडल को इंसर्ट करना है। जो भी उससे पहले प्रोसीजर रहती है, जैसे कि नीडल है तो नीडल की <clears throat> नीडल को हमें सीरिंज में अटैच करना है, फिर नीडल की कैप हटानी है, तो ये सारी प्रोसीजर तो जनरली रहती है। तो उसको करने के बाद में आपको क्या करना है, इंसर्ट करना है नीडल को प्रॉपरली इनटू द वेन, और वो एंगल जो होता है वो थर्टी टू फोर्टी डिग्री का होना चाहिए। If the needle properly in the, the vein, slightly pull back of piston and uh, <clears throat> blood will begin enter into the syringe. ठीक है, वेन के अंदर जो है वो नीडल अब प्रॉपरली इंसर्ट कर दी है आपने अच्छे से। इंसर्ट करने के बाद में जो हमारा पिस्टन है, पिस्टन को पिस्टन को आपको इस तरीके से थोड़ा सा बैक साइड, पीछे की साइड खींचना है, तो ब्लड उसके अंदर आना इंटर हो जाएगा। अगर आप वैक्यूटेनर सिस्टम यूज़ करते हो तो वैक्यूटेनर सिस्टम में हमें एडेप्टर की ज़रूरत होती है और टू वे नीडल की ज़रूरत होती है और ट्यूब की ज़रूरत होती है। ट्यूब तो हमें जनरली इसमें भी चाहिए, जैसा अभी मैंने आपको बताया था यहाँ पे अगर वैक्यूटेनर सिस्टम यूज़ करते हो तो टू वे नीडल्स, तो ये हमारी टू वे नीडल्स है और ये हमारा एडेप्टर है। <clears throat> आपको इसमें पीछे की कैप खोलनी है, ठीक है, या पीछे की कैप खोलने के बाद में इस नीडल को हम इसमें अच्छे से इस तरीके से लगा देंगे, अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद में ये जो हमारी कैप, ठीक है, इस नीडल की ये जो कैप है, कैप निकालने के बाद में इसको आपको इस तरीके से अंदर इंसर्ट करना है। जब आप अंदर इंसर्ट कर देते हो तो इंसर्ट करने के बाद में ये जो हमारी ट्यूब है इसको हम इस तरीके से लगाएंगे, ठीक है, इस तरीके से डालोगे तो ब्लड जो है वो अंदर आना इंटर हो जाएगा, अगर आपने प्रॉपरली लगाई है नीडल तो इंटर होना हो जाएगा। तो इस वैक्यूटेनर सिस्टम से हम क्या करते हैं, हमको जितनी क्वांटिटी में, जितना अमाउंट में ब्लड की जरूरत होती है, नीड होती है, उतना हम ले सकते हैं। तो जैसे कि हमने ये ट्यूब है ये निकाल दी, इसमें हमारा ब्लड आ गया है, तो सेकेंड हम दूसरी ट्यूब यूज़ करके <clears throat> भी इस तरीके से ब्लड ले सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा वैक्यूटेनर सिस्टम है और जनरली जो ये सिस्टम है हमारा, मैंने आपको बता ही दिया है। तो इसके आगे की प्रोसीजर की बात करते हैं हम। हाँ, तो अभी हमने बात करी थी कि हमने क्या कर लिया है, कलेक्शन कर लिया है। कलेक्शन करने के बाद में जैसे सॉरी कलेक्शन किया नहीं था, हमारा चल रहा था, तो जैसे ही हमारा ब्लड जो है वो इंटर हो जाता है, सीरिंज के अंदर आना इंटर हो जाता है, तो हमें क्या करना है, टॉर्निकेट को रिलीज कर देना है, ठीक है। टॉर्निकेट को रिलीज कर देना है क्योंकि हमें इसे एक मिनट से ज़्यादा बांध के नहीं रखना है। तो जैसे ही ब्लड आना इंटर हुआ, आप टॉर्निकेट को रिलीज कर दो। अप्लाई कॉटन और puncture site at gently remove the needle and instruct the patient to press on the cotton. फिर क्या करेंगे, हम उस नीडल को निकाल लेंगे। वहाँ पे क्या करेंगे, अप्लाई कॉटन को अप्लाई करेंगे और नीडल को निकाल लेंगे। उसके बाद में हम पेशेंट को बोलेंगे कि आप इस कॉटन को थोड़ा सा प्रेस करके रखें, ठीक है, ताकि वो ब्लड जो है वो स्टॉप हो जाए।
फिर हमें क्या करना है, first cover the needle with cap and remove from syringe and expel the blood in tube. ठीक है, क्या करेंगे हम, उस कवर जो है वो निडल का विथ कैप, यानी कि जो हमारी निडल निडल की कैप थी उसको लगाएंगे। फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, उस निडल को निकाल लेंगे सिरिंज में से। कभी भी हमें निडल के से ही, जिसकी हमारी निडल और सिरिंज में निडल लगी हुई है और हम डायरेक्ट ट्यूब में निडल के द्वारा ब्लड नहीं डालेंगे, क्योंकि उससे हमारा क्या होता है, ब्लड सेल्स जो है वो डैमेज हो सकती है। इसलिए हमेशा से निडल को हटा के हमें सिरिंज से ब्लड डालना है। ठीक है, <clears throat> remove from syringe and expel into the tube and apply non latex adhesive, यानी कि जो हमारे पेशेंट को जहाँ पे ऐसे हमने प्रिक किया था, सैंपल कलेक्शन किया था, वहाँ से हमें कॉटन को हटा के एक नॉन लेटेक्स एडिसिव लगा दो। जब वो बंद हो जाए, ब्लड आना बंद हो जाए, पाँच दस मिनट में उसको हटा दे, पेशेंट को बोल दो, इंस्ट्रक्ट कर दो। ठीक है, और जब तक ब्लीडिंग स्टॉप नहीं हो पेशेंट को जाने नहीं देना है। ठीक है, ब्लीडिंग जो है वो स्टॉप हो जाए उसके बाद ही पेशेंट को भेजे, क्योंकि क्या पता कभी कभी ब्लीडिंग जो है वो होती रहती है, लॉन्ग टाइम तक बंद नहीं होती है। उसके बाद देन हमारी नेक्स्ट मेथड है वो arterial blood collection. Arterial blood collection क्यों करते हैं, तो arterial blood is used for estimation of arterial blood gases. जो आर्टेरियल ब्लड गैसेस होती है जिसे हम ए बी जी कहते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर जैसे पीएच को मेजर करने के लिए हम आर्टेरियल Blood collection करते हैं, जिससे हमें हमारे लंग्स जो है वो प्रॉपर वर्क कर रहे हैं या नहीं, ये हमें पता चल जाता है। More difficult than venous venous puncture, तो ये वाली मेथड जो होती है वो थोड़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होती है पंक्चर करने में वीनस पंक्चर से, क्योंकि वेन जो है वो इजीली फिल हो जाती है और आर्टरी जैसे कि हमारी रेडियल आर्टरी है, यहाँ पे हमें कलेक्शन करना, यहाँ से हमें कलेक्शन करना होता है, तो वो थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, increase pressure in artery and make more difficult to stop bleeding, क्योंकि हमें जो ब्लीडिंग को स्टॉप करने में थोड़ी डिफिकल्टी आती है, तो आर्टरी में जो है वो ईजिली ब्लड स्टॉप नहीं होता है। आर्टेरियल सिलेक्शन, हमें आर्टरी कौन कौन सी सिलेक्ट करनी है, तो फर्स्ट चॉइस जो होती है हमारी रेडियल आर्टरी होती है, जो कि यहाँ से हम करते हैं कलेक्शन। ठीक है, इस जगह से हम कलेक्शन करते हैं। फीमोरल आप थाई की वेन भी आर्टरी भी यूज़ कर सकते हो या फिर ब्रैंकियल आर्टरी भी यूज़ करते हो कर सकते हो, बट हमारी जो फर्स्ट चॉइस होती है वो रेडियल आर्टरी की होती है। रिक्वायरमेंट क्या क्या होती है, वही सिरिंज और निडल, ग्लव्स जो हमें सब में चाहिए। ठीक है, गॉस पैड चाहिए, ट्यूब चाहिए, कॉटन वूल चाहिए, ये सारी रिक्वायरमेंट हमें होती है। अब हम इसकी मेथड देख लेते हैं कि इसकी मेथड या प्रोसीजर कैसे हम Blood collection करते हैं। हम्म मेथड है इसकी वेयर ग्लव्स एंड मास्क, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट रहता है। उसके बाद पोजीशन द पेशेंट आर्म, जो अगर हम रेडियल आर्टरी से कलेक्शन कर रहे हैं तो हम पेशेंट के आर्म को पोजीशन देंगे, अगर फीमोरल से कर रहे हैं तो उसके पैर को पोजीशन देंगे। ठीक है, उसके बाद fill the radial artery with the your finger and index finger से आप उसको फिल करोगे। ठीक है, यहाँ पे अगर आर्टरी आपको यहाँ पे पल्सेशन फिल हो रहा है तो वहाँ से हमें क्या करना है, कलेक्ट करना है। उसके बाद insert the needle into the artery at thirty degree. उसके उससे पहले जो प्रोसीजर रहती है हमारी, जैसे रैपर से सिरिंज को निकालना, निडल को सिरिंज में अटैच करना, ये सारी प्रोसीजर तो जनरली होती है। ठीक है, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इंसर्ट कर देंगे निडल को into the artery at thirty degree. ठीक है, उसके बाद blood fill into the syringe, blood जब सिरिंज में फिल होने लग जाए तो हाँ कि हाँ हमारी नीडल जो है वो सही जगह लगी है, ठीक है। Remove needle from site and apply gauze pad to stop the bleeding. इसमें ब्लीडिंग स्टॉप करना जो है वो थोड़ा डिफिकल्टी होता है देन वीनस Blood Collection, ठीक है। तो उसको रिमूव करना है नीडल को फ्रॉम साइड से, उसके बाद उस वहाँ पे अप्लाई गॉज पैड अप्लाई करना है और स्टॉप द ब्लीडिंग के लिए, तो उसको वहाँ पे अच्छे से प्रेस करके रखना है, press for five minute and remove needle from syringe and discard in sharp container, ठीक है। नीडल को हम सिरिंज से निकाल लेंगे और शार्प कंटेनर से ये में डाल देंगे नीडल को। देन हम उस जो हमारा ब्लड है उसको हम ट्यूब में ले लेंगे। तो सिरिंज की हेल्प से कभी भी ब्लड नहीं लेना है और जब भी हम कलेक्शन करते हैं हमें ग्लव्स और मास्क जरूर पहन के रखना है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.